आज के इस सेशन में हम Tally Prime के माध्यम से प्राइस लिस्ट क्रिएट करना सीखने वाले हैं। यदि आप अपने अलग अलग प्रकार के कस्टमर्स के लिए गुड्स का प्राइस डिफाइन करना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि जब भी कोई कस्टमर आए तो आपको बार बार उसका प्राइस देखना ना पड़े, जिस टाइप का कस्टमर है उसके हिसाब से ऑटोमेटिकली सेल्स इनवॉइस में उस पर्टिकुलर गुड्स का प्राइस सेट हो जाए, तो उसके लिए tally में हमें प्राइस लिस्ट क्रिएट करने का ऑप्शन मिलेगा। उसके माध्यम से हम अलग अलग प्रकार के कस्टमर्स के लिए प्राइस को डिफाइन कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि प्राइस लिस्ट होता क्या है। प्राइस लिस्ट वास्तव में सेलिंग प्राइस है जिसे हम अलग अलग प्रकार के कस्टमर्स के लिए फिक्स करते हैं। अब tally में प्राइस लिस्ट को क्रिएट करने के लिए हमें अपने कस्टमर्स का वर्गीकरण करना होता है, हमें अपने कस्टमर्स को अलग अलग भागों में विभक्त करना होता है। जैसे हो सकता है कि हमारे कुछ कस्टमर्स जिन्हें हम डिस्ट्रीब्यूटर्स मानते हैं, कुछ कस्टमर्स जिन्हें हम wholesaler की कैटेगरी में रखते हैं, कुछ कस्टमर्स ऐसे हो सकते हैं जिन्हें हम रिटेलर्स और कुछ कस्टमर्स को नॉर्मल हम कस्टमर्स की कैटेगरी में रखते हैं। तो tally में प्राइस लिस्ट को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, कस्टमर्स को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड करना होगा। इन्हीं कैटेगरीज को यहाँ पर प्राइस लेवल्स के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले प्राइस लिस्ट को क्रिएट करने के लिए हमें कस्टमर्स को अलग अलग लेवल्स में या अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड करना होता है। जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स, wholesaler, retailer, कस्टमर, ये different type of price levels है जिन्हें हम सामान्य भाषा में डिफरेंट टाइप ऑफ कस्टमर्स कह सकते हैं या कस्टमर्स का ग्रुप कह सकते हैं। जनरली मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस के अंदर जो सप्लाई चेन होती है वो कुछ इसी तरह से होती है। तो कंपनी अपने अलग अलग कस्टमर बेस के लिए अलग अलग प्राइस सेट कर देती है, डिफाइन कर देती है। अब ये प्राइस लिस्ट हम दो प्रकार से tally में क्रिएट कर सकते हैं। पहली प्राइस लिस्ट होती है क्वांटिटी और डिस्काउंट बेस्ड, यानी ऐसी प्राइस लिस्ट जिसमें कस्टमर को हम क्वांटिटी के आधार पर डिस्काउंट के साथ प्राइस ऑफर करते हैं। जैसे यहाँ पर हमने एक एग्जांपल लिया है LG TV और सोनी टीवी, ये हमारे दो प्रोडक्ट हैं, दो स्टॉक आइटम हैं। अब LG TV के लिए हमारे जो प्राइस लेवल्स हैं डिस्ट्रीब्यूटर और wholesaler, उनके लिए हमने यहाँ पर एक प्राइस लिस्ट तैयार की है। जैसे LG TV का MRP हमने सेट कर दिया है 5000 और डिस्ट्रीब्यूटर को बोला है कि यदि आप एक से लेकर 10 के बीच में क्वांटिटी इसकी परचेस करेंगे तो हम MRP पर आपको 5% डिस्काउंट ऑफर करेंगे। यदि आप 10 से लेकर 25 के बीच में LG TV की क्वांटिटीज परचेस करेंगे तो हम आपको 8% MRP पर डिस्काउंट ऑफर करेंगे। इसी तरह से 25 से 50 पर 10% और 50 से ज़्यादा क्वांटिटी यदि आप परचेस करते हैं तो हम आपको MRP पर 12% डिस्काउंट ऑफर करेंगे। तो ये तो है डिस्ट्रीब्यूटर के लिए। ठीक इसी तरह से wholesaler के लिए भी हमने MRP पर क्वांटिटी बेस्ड डिस्काउंट सेट कर दिया है। सेम यही काम हमारा जो दूसरा प्रोडक्ट है सोनी टीवी, उसके लिए भी हम सेट कर सकते हैं। तो ये एक तरीका है कि इसके माध्यम से इस तरह की प्राइस लिस्ट हम क्रिएट कर सकते हैं।
दूसरे टाइप की प्राइस लिस्ट हो सकती है जिसमें हम quantity-based price सेट नहीं करते हैं, हमारे जो भी प्रोडक्ट्स हैं हम उनको अपने प्राइस लेवल यानी कस्टमर की ग्रुपिंग के अकॉर्डिंग उनके प्राइस को डिफाइन कर देते हैं। जैसे माउस एक प्रोडक्ट है जो डेल कंपनी का है, तो डिस्ट्रीब्यूटर के लिए उसका भाव 220, wholesaler के लिए 250, retailer के लिए 290 और कस्टमर के लिए हमने 340 रुपये सेट कर दिया है। ठीक इस तरह से एचपी कंपनी का mouse, normal keyboard, TVS gold keyboard, इन सब के प्राइस डिस्ट्रीब्यूटर, wholesaler, retailer और कस्टमर को ध्यान में रखते हुए डिफाइन कर दिए गए हैं। अब ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके बिजनेस में भी सेम इसी तरह से प्राइस लेवल हो। हो सकता है आपके कस्टमर बेस अलग प्रकार से हो, आपके बिजनेस में डिस्ट्रीब्यूटर wholesaler नहीं हो, डायरेक्ट retailer कस्टमर हो, तो आप केवल retailer और कस्टमर के लिए प्राइस लेवल डिफाइन करते हुए प्राइस लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। और इस तरह की प्राइस लिस्ट या प्राइस लेवल्स हम अलग-अलग ओकेजन पर, जैसे कोई फेस्टिवल सीजन आ रहा है और आप डिस्काउंट सेल लगाना चाहते हैं तो उस कंडीशन पर भी होली, दीपावली, रक्षाबंधन, 15 अगस्त, इस तरह के फेस्टिवल्स पर भी आप अलग-अलग प्राइस डिस्काउंट के साथ, without discount, with discount create कर सकते हैं और अपने कस्टमर्स को अपना गुड्स उस प्राइस लिस्ट के अकॉर्डिंग या उस प्राइस के आधार पर सेल आउट कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं tally में और डिटेल में समझते हैं, सीखते हैं कि किस तरह से हमें प्राइस लिस्ट को Tally Prime में क्रिएट करना है। Tally Prime में प्राइस लिस्ट की प्रैक्टिस करने के लिए हम एक नई कंपनी क्रिएट कर रहे हैं, क्रिएट कंपनी, और यहाँ पर प्राइस लिस्ट के नाम से कंपनी क्रिएट कर लेते हैं। जैसे ही हम कंपनी क्रिएट करते हैं, आपको पता है कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली का मैसेज हमें दिखाई देता है और कंपनी से रिलेटेड जो बेसिक फीचर्स हैं वो भी हमें इस स्क्रीन पर दिखाई देते हैं। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, enable the features as per your business need. Business की नीड के अकॉर्डिंग जिन जिन फीचर्स की हमें आवश्यकता होती है हम इस स्क्रीन से उन्हें इनेबल या डिसेबल करते हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो प्राइस लिस्ट क्रिएट करना है और प्राइस लिस्ट से रिलेटेड कोई भी ऑप्शन अभी हमें यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। बस अभी हम जीएसटी को इम्प्लीमेंट नहीं करने वाले हैं, इसलिए जीएसटी का ऑप्शन हम नो कर देते हैं। और प्राइस लिस्ट के ऑप्शन को देखने के लिए शो मोर फीचर्स पर क्लिक करते हुए उसे ऑन कर देते हैं। और अब यहाँ पर देखते हैं inventory के अंदर हमें ऑप्शन दिखाई दे रहा है इनेबल मल्टीपल प्राइस लेवल्स। इस ऑप्शन को हमें यस कर देना है। कंट्रोल ए से हम इस ऑप्शन को सेव करते हैं। Then master section में जब हम क्रिएट में जाएंगे तो अब हमें अकाउंटिंग मास्टर और inventory मास्टर, inventory मास्टर्स में तीन नए ऑप्शंस हमें दिखाई देते हैं, price levels, price list stock group और price list stock category. It means हमारी कंपनी में जितने भी कस्टमर्स हैं जिन्हें हम अलग-अलग नाम से पहचानते हैं, कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, कुछ wholesaler हैं, उन सबको हमें यहाँ पर डिफाइन करना है। इस तरह से प्राइस लेवल्स हम अपनी कंपनी के लिए डिफाइन कर देंगे। ये हमारे कस्टमर के प्रकार हो गए।
डिफरेंट टाइप ऑफ कस्टमर्स इन्हें आप कह सकते हैं, जिन्हें यहाँ पर प्राइस लिस्ट के लिए प्राइस लेवल्स के नाम से जाना जाता है। इसे सेव करते हुए जब हम बाहर आएंगे तो उसके बाद हमें डायरेक्टली प्राइस लिस्ट नहीं बनाना है, हम सबसे पहले स्टॉक ग्रुप और स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे। तो स्टॉक ग्रुप में जैसा कि मैंने आपको बताया एल जी टीवी और सोनी टीवी, तो टीवी नाम से मैं यहाँ पर एक स्टॉक ग्रुप क्रिएट कर रहा हूँ। Should quantities of item be added, इस ऑप्शन को हम यस रखेंगे और इसके बाद हम क्रिएट करेंगे स्टॉक आइटम्स। दो प्रकार के स्टॉक आइटम हम क्रिएट करेंगे। पहला हम बनाएंगे L G TV group TV, units create करेंगे ऑल्टर सी के साथ नंबर्स, और इसका ओपनिंग बैलेंस डाल देते हैं hundred norms at the rate two thousand each. दूसरा स्टॉक आइटम बनाएंगे सोनी टीवी नंबर्स, इसका भी ओपनिंग स्टॉक डाल देते हैं hundred norms at the rate two thousand five hundred each. Then अब हम बनाएंगे प्राइस लिस्ट। तो सबसे पहले हमने क्या किया था, नई कंपनी क्रिएट की। कंपनी क्रिएट करने के साथ ही कंपनी फीचर्स में प्राइस लिस्ट वाला ऑप्शन एक्टिवेट किया, देन प्राइस लेवल्स क्रिएट किए, उसके बाद स्टॉक ग्रुप स्टॉक आइटम को क्रिएट किया। अब हम बना रहे हैं प्राइस लिस्ट। यहाँ पर हम प्राइस लिस्ट दो प्रकार से क्रिएट कर सकते हैं, price list based on stock group और price list based on stock category. यदि आपने अपने स्टॉक को कैटेगरी वाइज डिफाइन कर रखा है तो कैटेगरी वाइज भी हम यहाँ पर प्राइस लिस्ट को डिफाइन कर सकते हैं और ग्रुप वाइज भी हम यहाँ पर प्राइस लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। तो आज के सेशन में हम स्टॉक ग्रुप पर बेस्ट प्राइस लिस्ट को क्रिएट करेंगे। जैसे आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, tally आपसे सबसे पहले स्टॉक ग्रुप के बारे में पूछेगा कि किस स्टॉक ग्रुप पर आप प्राइस लिस्ट क्रिएट करने वाले हैं। अभी इस कंपनी में हमारे पास एक ही स्टॉक ग्रुप है टीवी, जिसमें दो आइटम्स हमने डिफाइन किए हैं, एल जी टीवी और सोनी टीवी। यदि आपके पास अलग-अलग स्टॉक ग्रुप्स हैं तो उनकी लिस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी और आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग किस स्टॉक ग्रुप के लिए प्राइस लिस्ट को क्रिएट करने वाले हैं वो ग्रुप आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से मैं स्टॉक ग्रुप सेलेक्ट कर रहा हूँ टीवी, देन प्राइस लेवल्स। ये जो प्राइस लिस्ट हम क्रिएट कर रहे हैं वो किस प्रकार के कस्टमर्स के लिए क्रिएट कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूटर, retailer, wholesaler और कस्टमर। तो सबसे पहले हम डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस लेवल सेलेक्ट कर लेते हैं और इस प्राइस लिस्ट को हम कब से एप्लीकेबल करने वाले हैं वो डेट हमें यहाँ पर डिफाइन करनी होती है। तो जिस तरह से आपकी बिजनेस की नीड है, जैसे मान लीजिए कोई फेस्टिवल सीजन आ रहा है तो आप उस डेट को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उस डेट से जो भी प्राइस आप डिफाइन करेंगे वो प्राइस आपकी कंपनी के लिए जब भी आप सेल्स इनवॉइस बनाएंगे तो वहां पर एप्लीकेबल हो जाएगी। अभी हम फर्स्ट अप्रैल से ही इसे क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले आपको स्टॉक आइटम सेलेक्ट करना है, जैसे एल जी टीवी। अब क्वांटिटीज वाला जो कॉलम आपको दिखाई दे रहा है फ्रॉम और लेस देन, यहाँ पर हमें क्वांटिटीज डिफाइन करनी है। तो कर्सर डायरेक्टली कहाँ गया है, लेस देन वाले कॉलम में। इट मीन्स एक से लेकर दस तक। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखनी है, ये कॉलम है लेस देन का, इट मीन्स दस से कम, यानी एक से लेकर नौ तक अगर कोई क्वांटिटी डिस्ट्रीब्यूटर परचेज करता है तो एल जी टीवी की एमआरपी है 5000, जिस पर हमने डिस्काउंट ऑफर किया है 5%, और डिस्काउंट भी इफ़ एनी है। यदि आप डिस्काउंट ऑफर करना चाहते हैं तो आप यहाँ लिखिए, अदरवाइज आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। अब 10 से लेकर 25 के बीच में कोई क्वांटिटी परचेस करता है एल जी टीवी का और वो भी डिस्ट्रीब्यूटर होगा तो एमआरपी रहेगी 5000। उस 5000 पर हम उन्हें डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं 8%। 25 से लेकर 50 के बीच में क्वांटिटी परचेस करते हैं तो 5000 पर हम ऑफर कर रहे हैं उन्हें डिस्काउंट 10%। ये डिस्काउंट जो है वो एमआरपी पर रहेगा और 50 से ज़्यादा का क्वांटिटी कोई हमसे परचेस करता है तो आपको लेस देन वाले कॉलम में कुछ नहीं लिखना है, एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद फिर से एमआरपी को डिफाइन करना है 5000 और 12% हम उन्हें डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं। तो ये सेट हो गया एल जी टीवी के लिए। सेम इसी तरह से सोनी टीवी सेकंड हमारा प्रोडक्ट, सेम रेंज रहेगा, लेकिन इसकी एमआरपी हमने सेट कर दी है फोर थाउजेंड रुपीज़, फोर परसेंट, दस से लेकर पच्चीस, चार हज़ार रुपये पर सात परसेंट, पच्चीस से लेकर पचास क्वांटिटी चार हज़ार रुपये पर नौ परसेंट, पचास और पचास ज़्यादा अगर कोई परचेज करता है तो चार हज़ार पर हम उन्हें ऑफर करेंगे इलेवन परसेंट डिस्काउंट। तो इस तरह से हमने क्या कर दिया है, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए प्राइस लिस्ट को डिफाइन कर दिया है। आप यहाँ पर एक चीज़ और देख रहे हैं, इसी प्राइस लिस्ट में लास्ट कॉलम जो दे रखा है वो कॉस्ट प्राइस का होता है। यदि इस गुड्स का ओपनिंग स्टॉक आपके पास रखा है या आपने इसे परचेस कर रखा है तो परचेस की जो भी एंट्रीज कर रखी हैं उसके आधार पर कॉस्ट प्राइस आपको यहाँ पर दिखाई देगी। इस कॉस्ट प्राइस से हमें ये फायदा होता है कि जब हम प्राइस डिफाइन करते हैं तो कॉस्ट को देखते हुए हम यहाँ रेट और डिस्काउंट को सेट कर सकते हैं। तो पहला लेवल डिस्ट्रीब्यूटर के लिए हमने प्राइस सेट कर दी है। फिर से हमारा जो नेक्स्ट लेवल है, हमारा जो नेक्स्ट टाइप ऑफ कस्टमर है, उनके लिए हम प्राइस सेट करेंगे wholesaler. सेम इसी तरह से wholesaler के लिए भी एल जी टीवी। अब मैं जल्दी से आप लोगों के लिए सारे प्राइस लेवल सेट कर देता हूँ। तो ये मैंने सेट कर दिया है wholesaler के लिए प्राइस लिस्ट। नेक्स्ट लेवल है retailer. अब retailer के लिए एक से लेकर पच्चीस यानी पच्चीस से कम यानी एक से चौबीस तक एमआरपी रहेगी पाँच हज़ार, जिसका डिस्काउंट परसेंटेज है छः परसेंट। पच्चीस से ज़्यादा अगर कोई परचेज करता है तो पाँच हज़ार पर हम तो हम उसे आठ परसेंट डिस्काउंट ऑफर करेंगे। सोनी टीवी सेम रेंज रहेगा, बस एमआरपी हमने फोर थाउजेंड डिफाइन की है और डिस्काउंट एक एक परसेंट कम रखा है, तो यहाँ पर हमने पाँच परसेंट उसे डिफाइन किया है। पच्चीस से ज़्यादा अगर कोई परचेज करेगा तो सात परसेंट हम उसे डिस्काउंट ऑफर करेंगे। नेक्स्ट लेवल है हमारा कस्टमर के लिए। L G T V less than five कोई परचेज करता है तो एमआरपी वही रहेगी फाइव थाउजेंड और डिस्काउंट रहेगा टू परसेंट। पाँच से ज़्यादा पाँच हज़ार पर पाँच परसेंट, सोनी चार हज़ार पर एक परसेंट, पाँच से ज़्यादा चार हज़ार पर चार परसेंट। तो यहाँ हमने क्या कर दिया है, सारी प्राइस लिस्ट को क्रिएट कर दिया है। प्राइस लिस्ट क्रिएट करने के बाद नेक्स्ट स्टेप हमारी होगी, हम लेजर्स क्रिएट करेंगे।
लेजर्स में सबसे पहले हम कुछ पार्टीज़ के लेजर बनाएंगे, जैसे राम एंड कंपनी, ये हमारे डेटर हैं, इन्हें हम गुड्स सेल आउट करने वाले हैं। सैंडी डेटर्स में आपको रखना है इन्हें। Maintain balance bill by bill, इस ऑप्शन को यस रखना है। और यहाँ पर प्राइस लिस्ट को अप्लाई करने के लिए, मीन्स हमारी पार्टीज़ पर जो भी प्राइस लिस्ट हमने बनाया है उसे अप्लाई करने के लिए हमें एक ऑप्शन और एक्टिवेट करना होता है। तो लेजर जब आप क्रिएट करें तब आपको F12 press करना है। F12 में जनरल डिटेल सेक्शन में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, use price levels for party ledgers. आप इस ऑप्शन को यस कर लीजिएगा ताकि जितने भी प्राइस लेवल हमने डिफाइन किए हैं उन्हें पार्टीज पर अप्लाई कर सकें। तो कंट्रोल ए से इस ऑप्शन को हम सेव कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि डेटर का लेजर बनाते समय हमें एक ऑप्शन और दिखाई देता है। जैसे हम ग्रुप सेलेक्ट करेंगे, then tally हमसे पूछेगा कि ये जो पर्टिकुलर पार्टी आप बना रहे हैं राम एंड कंपनी, इसको किस प्राइस लेवल पर आपको सेट करना है। अब राम एंड कंपनी को हम सपोज समझ लेते हैं ये हमारे लिए डिस्ट्रीब्यूटर है, तो इसे हम डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस लेवल में सेट कर लेंगे। कंट्रोल ए से हम इस लेजर को सेव कर लेते हैं। दूसरा हम बना देते हैं लक्ष्मण एंड कंपनी और इसे हम डेटर में रखते हुए wholesaler प्राइस लेवल में सेट कर लेते हैं। तीसरा हम बना लेते हैं रिया एंड कंपनी, इन्हें हम सेट कर लेते हैं retailer प्राइस लेवल में। Then हम बना लेते हैं मोहन एंड कंपनी और इनको हम सेट कर लेते हैं कस्टमर प्राइस लेवल में। तो ये तो थे हमारे सारे डेटर पार्टीज जिनको हम गुड्स सेल आउट करेंगे। यदि हम किसी कंपनी से गुड्स परचेज भी करते हैं तो उनके लिए जो लेजर्स हम क्रिएट करेंगे, जैसे सिया एंड कंपनी, ये हमारे सैंडी क्रेडिटर हैं। तो क्रेडिटर्स को क्रिएट करते समय यहाँ पर tally फिर से आपसे पूछेगा प्राइस लेवल एप्लीकेबल। तो इस कंडीशन में जो भी क्रेडिटर पार्टीज होंगी उनमें हमें प्राइस लेवल को नॉट एप्लीकेबल रखना है। देखिए आप इस कॉन्सेप्ट को समझिएगा, प्राइस हम किसके लिए सेट कर रहे हैं, जो हमारे कस्टमर्स हैं, जो हमारी डेटर पार्टीज हैं, जिनको हम माल बेचते हैं, उनके लिए हम प्राइस को सेट कर सकते हैं। लेकिन जिनसे हम गुड्स परचेस करते हैं उनका प्राइस हम सेट नहीं कर सकते। आप किसी दुकान पर जा रहे हैं, किसी शॉप पर जा रहे हैं, कोई चीज़ परचेस कर रहे हैं, तो उस दुकानदार का प्राइस हम सेट नहीं कर सकते। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जितने भी क्रेडिटर्स आप बनाएंगे उनके लिए प्राइस लेवल्स को आपको not applicable रखना है। सारे लेजर्स को क्रिएट करने के बाद कुछ बेसिक लेजर्स जैसे परचेज, परचेज को परचेज में, सेल्स, सेल्स को सेल्स में, ये सब भी हमें क्रिएट कर लेने हैं। अब कुछ एंट्रीज हम पास करके देखते हैं कि प्राइस लिस्ट को किस तरह से यूज करना है। सबसे पहले एंट्री हम गुड्स परचेज कर लेते हैं। Supplier invoice number, party account name, Siya and company, purchase ledger purchase, name of item, L G T V, quantities hundred norms और परचेज कर लेते हैं और सोनी टीवी की भी 100 नॉर्म्स और परचेज कर लेते हैं।
तो ये परचेज की सिंपल एंट्री हम पोस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको प्राइस लिस्ट का कोई ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, लेकिन जब आप सेल आउट करेंगे, गुड्स को बेचेंगे, जैसे हमारी पार्टी है राम एंड कंपनी, अब ये हमसे गुड्स परचेज जब करने आएंगी, हम इनका सेल्स इनवॉइस जनरेट करेंगे। जैसे हम राम एंड कंपनी को सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे tally ने प्राइस लेवल उनका शो कर दिया है। राम एंड कंपनी को हमने डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस लेवल में सेट किया था, तो यहाँ पर आपको प्राइस लेवल दिखाई दे रहा है डिस्ट्रीब्यूटर। अब इनका ऑर्डर है कि एलजी की इन्हें 50 टीवीज चाहिए, तो जैसे हमने क्वांटिटी डाली 50, ऑटोमेटिकली एमआरपी यहाँ पर शो हो गया है। लेकिन इस एमआरपी पे हमें इनको डिस्काउंट भी देना था, लेकिन डिस्काउंट का कॉलम हमें इनवॉइस में अलग से दिखाई नहीं दे रहा है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जब हम कंपनी क्रिएट कर रहे थे तो कंपनी फीचर्स में हमने ऑप्शन को एक्टिवेट किया था और वहीं पर एक ऑप्शन और था जिसके थ्रू हम इनवॉइस में डिस्काउंट कॉलम को शो कर सकते हैं। अब वो ऑप्शन मैंने वहां पर एक्टिवेट नहीं किया था, अब मुझे यहाँ पर याद आया है, तो उसके लिए हम यहीं से F11 press करेंगे। F11 में आप देखेंगे कि हमने एक ऑप्शन एक्टिवेट किया था इन्वेंट्री में से, इनेबल मल्टीपल प्राइस लेवल्स, इसको तो यस कर दिया, लेकिन इसके नीचे आप देखेंगे use discount column in invoice, इस ऑप्शन को भी हमें यस करना होगा। ये कब करना है यस, जब हम अपने इनवॉइस में डिस्काउंट कॉलम को शो करना चाहते हैं या हम अपनी पार्टीज को डिस्काउंट ऑफर करना चाहते हैं, तो हमें इस ऑप्शन को यस करना है। F11 में से आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज जब कंपनी क्रिएट कर रहे हैं आप, तब भी आप इस ऑप्शन को यस कर सकते हैं। कंट्रोल ए से आप इसे सेव कीजिएगा। अब आप देखिए डिस्काउंट का कॉलम भी हमें इनवॉइस में शो होने लगा है। तो काफ़ी आसान सा काम है। आप जितनी भी क्वांटिटी लिखेंगे, क्वांटिटी के आधार पर ऑटोमेटिकली एमआरपी और उसके ऊपर जो भी डिस्काउंट आपने सेट किया है वो डिस्काउंट आपको यहाँ पर tally पिक कर लेगा और आसानी से आप इनवॉइस जनरेट कर सकेंगे। एक और इनवॉइस हम क्रिएट करते हैं, जैसे लक्ष्मण एंड कंपनी। अब लक्ष्मण एंड कंपनी को हमने wholesaler प्राइस लेवल में रखा है और इनको हम एलजी की 12 टीवी सेल आउट करने वाले हैं। तो ऑटोमेटिक एलजी टीवी का एमआरपी, डिस्काउंट सारा कुछ यहाँ पर tally ने पिक कर दिया है और फाइनल अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब कई बार ऐसी भी पार्टीज आ जाती हैं जिनका प्राइस लेवल हमने डिफाइन नहीं किया है, तो उनके लिए हम क्या करेंगे, जैसे कोई कैश में बिल बनाना है, अब कैश में बिल बनाना है तो प्राइस लेवल तो हमने डिफाइन नहीं कर रखा है, तो आप यहाँ पर उस कस्टमर को किसी भी प्राइस लेवल में डिफाइन कर सकते हैं। आप उसे कस्टमर का प्राइस देना चाहते हैं, आप उसे डिस्ट्रीब्यूटर का प्राइस देना चाहते हैं या wholesaler का प्राइस देना चाहते हैं, जिस भी प्राइस लेवल में आप सेट करना चाहें सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने wholesaler ले लिया, तो wholesaler में जो भी प्राइस आपने डिफाइन की थी इस कैश बिल पर भी वही प्राइस यहाँ पर सेट हो जाएगी। और यदि आप चाहते हैं कि डिस्काउंट का परसेंटेज कम करना है, ज़्यादा करना है, तो आपने ध्यान दिया होगा कि कर्सर जो हमारा होता है वो क्वांटिटी के बाद डायरेक्टली जंप करता है अमाउंट में, एंटर, और हम कोई भी चेंज रेट में या डिस्काउंट में नहीं कर पाते हैं। अब यदि आप इनवॉइस बनाते समय कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको फिर से F12 press करना है। F12 में आपको सारे बेसिक फीचर्स दिखाई देंगे इस तरह से।
इन बेसिक फीचर्स में लास्ट में एक ऑप्शन दिया गया है modify all fields during voucher entry, कि वाउचर एंट्री करते समय जितने भी फील्ड्स हैं उन्हें हम मॉडिफाई कर सकते हैं। उसके लिए इस ऑप्शन को यस कीजिएगा, कंट्रोल ए से सेव कीजिएगा। अब आप देखेंगे कि कर्सर जो है सारे फील्ड्स में मूव कर रहा है। आप जहां पर भी करेक्शन करना चाहते हैं वो करेक्शन कर सकते हैं, और आप डिस्काउंट नहीं देना चाहते हैं तो जीरो डालते हुए आप आगे बढ़ सकते हैं, तो कोई डिस्काउंट इस इनवॉइस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। या फिर आप प्राइस लेवल को चेंज करना चाहते हैं तो प्राइस लेवल को चेंज भी कर सकते हैं। जैसे भी आप इस इनवॉइस में जो भी चेंज करना चाहें वो चेंज कर पाएंगे उस ऑप्शन की वजह से। यहाँ पर आपने एक चीज़ और नोट की होगी, जब हम सेल्स का इनवॉइस बना रहे हैं तो यहाँ पर सेल्स इनवॉइस का नंबर और डेट डिस्प्ले नहीं हो रही है, जैसा कि परचेज वाउचर में हो रही है। मैं परचेज वाउचर आपको दिखाता हूँ। परचेज वाउचर में आप देख रहे हैं सप्लायर इनवॉइस नंबर और डेट का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन यही ऑप्शन सेल्स वाउचर में नहीं आ रहा है। यदि हम सेल्स वाउचर में भी इनवॉइस नंबर और डेट लाना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमें F12 में ही ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको शो मोर कॉन्फ़िगरेशन को यस करना है और इसमें से provide reference number and date इस ऑप्शन को यस कर देना है। कंट्रोल ए से सेव करना है। अब आप देखेंगे कि आपकी सेल्स इनवॉइस में भी रेफरेंस नंबर और डेट का फील्ड आपको दिखाई देगा। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिन्हें हमें ध्यान रखते हुए काम करना है। यदि हम अपने कस्टमर्स को प्राइस लिस्ट को प्रिंट करके देना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो जो प्राइस लिस्ट हमने क्रिएट की है यदि फिर से उसे देखना है तो मास्टर सेक्शन में क्रिएट से हम उसे क्रिएट करते हैं। ऑल्टर से हम उसमें कोई करेक्शन करना चाहते हैं तो करेक्शन भी कर सकते हैं और उसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। जैसे डिस्ट्रीब्यूटर्स को हम प्राइस लिस्ट प्रिंट करके देना चाहते हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस लेवल सेलेक्ट कीजिएगा और यहाँ आते हुए आप इसमें डायरेक्टली कोई करेक्शन भी कर सकते हैं। कंट्रोल पी से आप इसे प्रिंट करते हुए अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को दे सकते हैं। प्रीव्यू बटन का हमें यूज़ करना है। ऑल्ट जेड से हम जूम कर सकते हैं। जूम करके आप देखेंगे तो यहाँ पर price list applicable from first April 21, जितने भी हमारे आइटम्स हैं, प्रोडक्ट हैं, वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। क्वांटिटीज, कंडीशंस, रेट, डिस्काउंट, ये सारा कुछ यहाँ पर हमें मिल जाएगा। अब ये तो बात हो गई कि हमें प्राइस लिस्ट सिंपल अलग-अलग लेवल्स के लिए किस तरह से क्रिएट करनी है। यदि प्राइस लिस्ट में कोई मॉडिफिकेशन करना है तो उसके लिए ऑल्टर के अंदर ही प्राइस लिस्ट में जब हम जाते हैं तो यहाँ पर हमें रिवाइज प्राइस का एक ऑप्शन मिलता है। ऑल्टर आर से हम अपनी प्राइस लिस्ट को रिवाइज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले tally हमसे पूछता है कि किस ग्रुप के लिए आप प्राइस लिस्ट को रिवाइज करना चाहते हैं, तो हमारा जो ग्रुप है वो है टीवी ग्रुप। किस लेवल के लिए हमें प्राइस लिस्ट को मॉडिफाई करना है, तो डिस्ट्रीब्यूटर के लिए। देन एप्लीकेबल फ्रॉम, इस प्राइस लिस्ट में जो भी हम चेंज करेंगे उसे हमें किस डेट से अप्लाई करना है। अब फर्स्ट अप्रैल से तो हमने ये प्राइस लिस्ट डिजाइन कर दी है, डिफाइन कर दी है। अब हम चाहते हैं कि फर्स्ट मई से इसे चेंज करना है, या फिर जो भी फेस्टिवल आ रहा है उस फेस्टिवल के अकॉर्डिंग भी हम ये डेट को सेट कर सकते हैं। प्राइस को रिवाइज करने के लिए या डिस्काउंट को रिवाइज करने के लिए दो ऑप्शन हमें और मिलते हैं। यदि हम प्राइस को चेंज करना चाहते हैं तो या तो हम डिक्रीज कर सकते हैं बाय अमाउंट, या फिर परसेंटेज वाइज हम अमाउंट को डिक्रीज कर सकते हैं। इसी तरह से यदि हम अपनी प्राइस को अमाउंट वाइज इंक्रीज करना चाहते हैं या परसेंटेज वाइज इंक्रीज करना चाहते हैं, तो वो ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं। अब मैं यहाँ पर डिक्रीज करना चाहता हूँ बाय अमाउंट, तो डिक्रीज बाय अमाउंट फाइव हंड्रेड रुपीज़ मैं कम करना चाहता हूँ अपनी सेल्स प्राइस में से, और डिस्काउंट को एक एक परसेंट कम करना चाहता हूँ। तो वो दोनों ही ऑप्शन मैं यहाँ पर सेट करूंगा। देन जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे, tally आपको एक मैसेज देगा, revise price list updated to view price list, press any key to continue. जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे, अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि हमारे जो एल जी टीवी की एमआरपी थी वो पाँच सौ पाँच सौ रुपये कम हो चुकी है और जो डिस्काउंट हमने ऑफर किया था वो डिस्काउंट भी एक एक परसेंट कम हो गया है। इसी लिस्ट के राइट हैंड साइड पर आपको कुछ कॉलम्स दिखाई दे रहे हैं। इन कॉलम्स में हम हिस्टोरिकल डेटा देख सकते हैं कि फर्स्ट अप्रैल 21 से हमने जो प्राइस ऑफर की थी उसका रेट था फाइव थाउजेंड रुपीज़ और डिस्काउंट था फाइव परसेंट, जिसकी कॉस्टिंग थी टू थाउजेंड रुपीज़। और इसके बेस पर हमने यहाँ पर अभी चेंजेस किए हैं। जो एम आर पी फाइव थाउजेंड थी उसे फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड यानी पाँच सौ रुपये से कम कर दिया है और डिस्काउंट जो पाँच परसेंट था वो एक एक परसेंट सब में कम कर दिया है। अब जो प्राइस लिस्ट हमने चेंज की है डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए, उन्हें यूज़ करके देखते हैं। स्केप करने के बाद बाहर आ जाते हैं। वाउचर्स, अभी हम एंट्री कर रहे हैं अप्रैल मंथ में, तो अप्रैल मंथ में जो भी हम एंट्री पास करेंगे उसका रेट डिस्ट्रीब्यूटर के लिए वही रहेगा। राम एंड कंपनी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं, L G T V ten norms five thousand M R P आपको शो हो रहा है। और ये डेट अगर मैं चेंज कर देता हूँ, मैं फर्स्ट ऑफ मई में इस एंट्री को अगर मैं पास कर रहा हूँ तो आप देखिए ऑटोमेटिकली रेट चेंज हो गया है और डिस्काउंट का परसेंटेज भी एक परसेंट कम हो गया है। तो आज के इस सेशन में हमने प्राइस लिस्ट को क्रिएट करना सीखा। ये वो प्राइस लिस्ट है जो क्वांटिटी और डिस्काउंट के आधार पर हमने तैयार की है। अब दूसरी जो प्राइस लिस्ट होती है जिसमें हम क्या करते हैं, प्राइस लिस्ट तो क्रिएट करते हैं पर उसमें क्वांटिटी का कोई रोल नहीं होता। हम अपने कस्टमर्स को डिस्काउंट भी ऑफर नहीं कर रहे हैं, एक सिंपल प्राइस लिस्ट बना रहे हैं। तो वो प्राइस लिस्ट हम नेक्स्ट सेशन में सीखेंगे कि किस तरह से हमें एक सिंपल प्राइस लिस्ट को क्रिएट करना है।
यदि आज का हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया हो, उपयोगी लगा हो, ज्ञानवर्धक लगा हो, तो आप इसे जरूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।